दोस्तों, गुड आफ्टरनून, नमस्कार। एक बार फिर स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Deepak Tripathi के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है Deepak Tripathi. आज हम भारतीय इतिहास के वीडियो लेक्चर नंबर टेन में इल्तुतमिश की बेटी यानी रजिया सुल्तान के बारे में चर्चा करेंगे, जो भारत की पहली मुस्लिम शासिका बनती है और शासन को चलाती है। तो आइए जानते हैं रजिया सुल्तान के बारे में कि किस प्रकार रजिया सुल्तान एक दिल्ली सल्तनत की शासिका बनती है और उसमें अपने संघर्ष से जो शासन को चलाती है और किस प्रकार उसे वापस शासन से हटाया जाता है। तो आइए उसके बारे में विस्तृत अध्ययन करते हैं। देखिए दोस्तों, पीडीएफ आपके सामने है, ठीक है। आज के वीडियो लेक्चर टेन में हम चर्चा कर रहे हैं रजिया सुल्तान के बारे में। रजिया सुल्तान का कार्यकाल देखिए कब से कब तक होता है, बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस, यानी कि बारह सौ छत्तीस में यह शासन संभालती है और बारह सौ चालीस में इसकी मृत्यु हो जाती है, यानी कि इसके शासन का अंत हो जाता है। ठीक है दोस्तों, देखिए क्या होता है, आप एक कहानी के माध्यम से समझना। मैंने हालांकि रजिया सुल्तान से प्रश्न काफ़ी कम पूछे जाते हैं परीक्षा में, लेकिन कभी-कभी जब प्रश्न पूछ लिए जाते हैं तो उसकी डिटेल हमें पता नहीं होती, जिसकी वजह से हम प्रश्न नहीं कर पाते हैं। और किताबों में भी रजिया सुल्तान के बारे में इतना डिटेल नहीं दिया होता है जितना कि मैं आपके सामने लेकर उपस्थित हुआ हूँ। देखिए, इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद में उसका जो बड़ा पुत्र होता है जिसका नाम होता है रुकनुद्दीन होता है। क्या नाम होता है इल्तुतमिश के बेटे का नाम? रुकनुद्दीन होता है। और रुकनुद्दीन क्या होता है, दिल्ली का सुल्तान बनता है। परंतु यह एक प्रकार का अयोग्य सुल्तान होता है, मतलब इसको है ना सुल्तान के कार्य करने की इसको प्रणालियाँ ध्यान नहीं होती या उस प्रकार से कार्य नहीं कर सकता जिस प्रकार से एक सुल्तान शासन करता है। ठीक है, इसके शासन के समय जो वास्तविक शासन जो चलाता है वो इसकी माँ चलाती है, शाह तुर्कान चलाती है। यानी कि रुकनुद्दीन एक अच्छा शासक नहीं होता है, तो सारी शासक की जो जिम्मेदारी आती थी वो कौन करती है, इसकी माता पूरी करती है, यानी इसकी ये इसकी माता के माध्यम से शासन को संभालता है। देखिए रजिया सुल्तान, रजिया कौन होती है, इल्तुतमिश की बेटी होती है। ठीक है, रजिया क्या करती है, रजिया में शासक के सभी गुण विद्यमान होते हैं, मतलब रजिया एक सुल्तान बनने के लिए पूर्ण रूप से तैयार है। लेकिन होता यह था कि वहाँ के जो अमीर होते थे, जो नौकरशाह होता था, वो क्या होता था कि दिल्ली सल्तनत की जो शासिका बननी जा रही है रजिया, उसको सुल्तान के रूप में देखना पसंद नहीं करते थे। तो देखिए यहाँ पर मैंने स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, रजिया में शासक के सभी गुण विद्यमान थे तथा वो दिल्ली सल्तनत की सुल्तान बनना भी चाहती थी, परंतु अमीर रजिया को सुल्तान के रूप में पसंद नहीं करते थे। अतः रजिया ने क्या किया, लाल वस्त्र पहन करके क्या किया, शेर की मूर्ति के गले की घंटी बजाई और स्वयं को सुल्तान बनने के लिए न्याय की मांग की थी। देखिए दोस्तों, मैंने आप लोगों को बताया कि इल्तुतमिश ने न्यायिक व्यवस्था शुरू करी थी। इल्तुतमिश क्या करता है, अपने दरबार के बाहर दो शेर की मूर्ति होती है जिनके गले में घंटी लटकाता है और बोलता है कि जिस किसी भी व्यक्ति को अगर न्याय चाहिए, अगर उसके साथ अन्याय हो रहा है, उसको न्याय चाहिए, तो वह गले की घंटी मतलब जो शेर के गले में जो गली घंटी लगी हुई है उसको बजाए और क्या कहते हैं, न्याय की मांग करें। तो रजिया सुल्तान भी क्या करती है, लाल वस्त्र पहनकर शेर की मूर्ति के गले की घंटी बजाती है और स्वयं को सुल्तान बनने के लिए क्या करती है, न्याय की मांग करती है। अंततः क्या होता है, दिल्ली की जनता के समर्थन से रजिया को क्या बनाया जाता है, दिल्ली का सुल्तान बनाया जाता है। देखिए यह भारत के लिए सबसे बड़ी बहुत महत्वपूर्ण घटना है और दिल्ली सल्तनत के लिए सबसे अति महत्वपूर्ण घटना है। क्या है कि भारत की प्रथम मुस्लिम महिला महिला कौन बनती है, शासिका कौन बनती है, बारह सौ सैंतीस में सुल्तान बनती है, जिसका नाम क्या होता है, रजिया नाम होता है। तो रजिया किस प्रकार से सुल्तान बनी, देखिए एक संघर्ष करके बनी है, यानी कि उसको सुल्तान बनना था लेकिन अमीरों ने मना कर दिया और फिर उसने न्याय के माध्यम से अपना सुल्तान पद को धारण किया। ठीक है, अब देखिए रजिया सुल्तान के दरबार में क्या होता था। ठीक है, रजिया के दर, दरबार में क्या, जब रजिया सुल्तान बनी तो उसके दरबार में क्या होता था, इसने पर्दा प्रथा का त्याग किया। मतलब जो महिलाओं के लिए एक परंपरा चली आ रही थी कि महिलाओं को पर्दा प्रथा रखना चाहिए। ठीक है, तो रजिया एक सुल्तान है, अब सुल्तान बनने के बाद में वो पर्दा प्रथा में तो बात नहीं कर सकती है, अपना शासन नहीं चला नहीं चला सकती, तो उसने क्या किया, पर्दा प्रथा का त्याग किया। सेकंड चीज क्या की, कुबा कोट पहना उसने, मतलब जब शासन में दरबार में आती थी तो वह काले कलर का कोट पहनकर आती थी, जिसे क्या कहा गया है, कुबा कहा गया है। और टोपी पहनकर आती थी, टोपी इसलिए कि जैसे कि जो राजा होता था वो मुकुट धारण करता था, तो जो महिला शासिका बनी वो क्या करती थी, टोपी पहनकर आती थी, जिसे क्या क्या कहे, कुल्हा कहा गया है। तो परीक्षा में प्रश्न आता है, कुबा और टो और कुबा और कुल्हा का संबंध किस शासिका से या किस सुल्तान से है, तो किससे है, रजिया सुल्तान से हैं। अब देखिए इसके अंत का कारण सुना, ये इसका अंत कैसे हुआ था। देखिए इसके पीछे एक छोटी सी कहानी है जिसको मैं आपको एक बात समझाना चाहता हूँ कि एक कहानी यूँ है कि जैसे कि ये रजिया सुल्तान है, ठीक है। अब रजिया सुल्तान क्या दिल्ली की शासिका तो बन गई, लेकिन इसको पसंद कौन नहीं करते थे, अमीर लोग इसे पसंद नहीं करते थे। तो अमीर क्या करते हैं, जो भटिंडा सरिंद भटिंडा के जो राजा होता है अल्तुनिया होता है, अल्तुनिया नाम का एक व्यक्ति होता है, ठीक है, अल्तुनिया। देखिए समझना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, हालांकि यहाँ से परीक्षा में प्रश्न नहीं आता, लेकिन एक चीज़ समझने का प्रयास करना। जैसे ये क्षेत्र है भटिंडा का, ये क्षेत्र है दिल्ली का, ठीक है। यहाँ का राजा कौन है, अल्तुनिया, और यहाँ की शासिका कौन है, रजिया सुल्तान है। तो यहाँ के जो अमीर होते हैं, ये अमीर लोग क्या करते हैं, इस अल्तुनिया को जाकर भड़काते और कहते हैं कि आप क्या करो, इसके ऊपर हमला कर दो, हम आपका सहयोग करेंगे। तो अल्तुनिया क्या करता है, दिल्ली पर आक्रमण कर देता है, और रजिया सुल्तान क्या करती है, इस आक्रमण को दबाने के लिए आगे बढ़ती है। आगे बढ़ने के बाद में क्या होता है कि इन दोनों में सुलह हो जाती है, और क्या होता है, अल्तुनिया और जो रजिया सुल्तान है, ये दोनों क्या कर लेते हैं, आपस में शादी कर लेते हैं, ठीक है ना। शादी करने के बाद में क्या, जब अमीर लोग होते तो अमीर लोग इससे भयभीत हो जाते हैं कि यार जब ये दोनों ने शादी कर ली और ये दोनों किधर की ओर आक्रमण करेंगे, दिल्ली की तरफ आएंगे, दिल्ली की तरफ आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, अमीरों को नुकसान होगा, ठीक है। तो क्या होता है, अमीर लोग एक षड्यंत्र रचते हैं और षड्यंत्र के माध्यम से क्या करते हैं, हरियाणा के कैथल में ये क्या करते हैं, डाकुओं के द्वारा अटैक करवा देते हैं रजिया सुल्तान पर। तो इससे क्या होता है, हरियाणा के कैथल नामक स्थान पर डाकू द्वारा रजिया सुल्तान की हत्या कर दी जाती है और इस प्रकार से एक अच्छी शासिका जो देश के लिए काफ़ी अच्छी हो सकती थी, दिल्ली सल्तनत के लिए काफ़ी अच्छी हो सकती थी, ठीक है, उसका अंत हो जाता है, जिसका नाम होता है रजिया सुल्तान, ठीक है। अब रजिया सुल्तान की मृत्यु के बाद में क्या होता है, दिल्ली सल्तनत के शासन की बागडोर किसके हाथ में आ जाती है, मुइजुद्दीन बहराम शाह के हाथ में आ जाती है। अब मुइजुद्दीन बहराम शाह का होता है, कौन होता है, तो ये रजिया सुल्तान का कौन होता है, भाई होता है, ठीक है, जिसे कौन बनाते हैं, अमीर लोग ही इसे बनाते हैं। तो मुइजुद्दीन बहराम शाह कौन होता है, रजिया सुल्तान का भाई होता है और ये क्या करता है, रजिया सुल्तान की मृत्यु के बाद में दिल्ली सल्तनत के शासन की बागडोर अपने हाथ में संभालता है। इसका शासनकाल कितना होता है, 1240 से 1242 होता है, ठीक है। अब दिल्ली सल्तनत में क्या होता है, ये क्या करता है, मुइजुद्दीन बहराम शाह क्या करता है, दिल्ली सल्तनत में एक नया पद स्वीकृत करता है। उस पद का नाम होता है नायब मुमलकत, जिसे वजीर के समान माना गया है, ठीक है। तो नायब मुमलकत ये क्या चीज़ थी, तो ये एक प्रकार का पद था जिसे मुइजुद्दीन बहराम शाह चालू करता है और वजीर के समान एक पद हुआ करता था, ठीक है। इस पद पर नियुक्त होने वाला प्रथम व्यक्ति कौन माना गया है, तो एतगिन माना गया है। कौन माना गया है, एतगिन एक व्यक्ति था जो बंदायू का इक्तादार था। देखिए इक्तादार, इक्तादार मैंने आपको क्या बताया था, इक्ता प्रणाली को चलाने वाला जो प्रमुख होता था वो क्या कहलाता, इक्तादार कहलाता था। तो बंदायू का जो इक्तादार होता है, क्या नाम होता है उसका, एतगिन। एतगिन को किस पद पर नियुक्त किया जाता है, नायाबे मुमलकत या वजीर के समान पद पे नियुक्त किया जाता है। कौन करता है इसे नियुक्त, तो स्वयं बहराम शाह इसे नियुक्त करता है। अब बहराम शाह के समय क्या होता है, भारत में क्या होता है, मंगोल आक्रमण होता है। हालांकि इससे इतना ज़्यादा नुकसान नहीं होता, सिर्फ एक लूट होती है, ये लूट करके वापस चले जाते हैं, ठीक है। दिल्ली सल्तनत का इस पर कोई भी प्रभाव नहीं होता है। लेकिन भारत पर मंगोल आक्रमण पहली बार कब हुआ था, तो 1240 से 1242 के मध्य हुआ था। उस समय दिल्ली सल्तनत का शासक कौन था, तो मुइजुद्दीन बहराम शाह था। और मंगोल आक्रमण करने वाला व्यक्ति कौन था, तो उसका नाम था तेर नामक शासक करता है। कौन करता है, तेर नामक एक शासक होता है मंगोल का, वो दिल, वो भारत पर आक्रमण करता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही पढ़ेंगे। कल हम दिल्ली सल्तनत के सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे, जिसका नाम है बलबन, ठीक है, कि बलबन किस प्रकार से दिल्ली में शासन करता है और दिल्ली सल्तनत की आर्थिक स्थिति, प्रशासनिक स्थिति को किस प्रकार से मजबूत करने के लिए जो प्रयास करता है वो बलबन के समय आपको देखने को मिलेगी। तो दोस्तों मेरा आपसे एक अनुरोध है कि बलबन के टॉपिक को आप सभी देखिए, क्योंकि परीक्षा में प्रश्न पूछे जाने की सबसे ज़्यादा संभावना या तो इल्तुतमिश से पूछे जाते हैं या फिर पूछे जाते हैं बलबन से, ठीक है, क्योंकि इल्तुतमिश ने भी काफ़ी अच्छे प्रशासनिक कार्य किए थे, लेकिन उससे ज़्यादा अच्छे प्रशासनिक कार्य किसने किए हैं? बलबन ने किए हैं। तो इसके बारे में हम जानेंगे अगले वीडियो लेक्चर में। आज जो हमने पढ़ा एक बार मैं उसका आपको फिर से रिवीजन करवा देता हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने आपको बताया रजिया सुल्तान जो इल्तुतमिश की बेटी होती है, ठीक है, क्या होता है, इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद में शासक कौन बनता है? उसका बेटा रुकनुद्दीन बनता है। परंतु ये अयोग्य शासक होता है जो इसकी माता के माध्यम से यानी शाह तुर्काब के माध्यम से शासन करता है, ठीक है। रजिया सुल्तान न्याय की मांग करती है और अंततः इसको क्या किया जाता है, भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासक सुल्तान के रूप में से बना दिया जाता है। कब बना दिया जाता है? 1236 में दिल्ली का सुल्तान बना दिया जाता है, ठीक है। जब ये दरबार में आई थी तब इसने पर्दा प्रथा का त्याग किया था और साथ में कुबा और कुला यानी कोट और टोपी पहनकर शासन करती थी। इसका अंत के होने का प्रमुख कारण क्या माना गया है कि अमीरों के विशेषाधिकारों को कुचल कुचल संप्रभुता के साथ इसने शासन किया था। मतलब अमीरों के जो विशेषाधिकार थे, जो अमीर अपनी मनमानी करते थे, उनकी मनमानी को रोक करके क्या किया, एक स्वतंत्र रूप से, ठीक है, संप्रभुता का संप्रभुता का मतलब ये होता है कि निर्णय निर्णय लेने की क्षमता राजा के हाथ में होनी चाहिए। तो सारे निर्णय किसने ले लिए थे? रजिया सुल्तान ले लिए थे। इस वजह से अमीर इससे नाराज हो गए और एक षड्यंत्र रचकर हरियाणा के कैथल नामक स्थान पर इसको इसकी हत्या करवा दी गई थी। फिर रजिया के बाद में दिल्ली सल्तनत का राजा कौन बनता है? मुइजुद्दीन बहराम शाह बनता है, जो रजिया सुल्तान का भाई होता है। 1240 से 1242 तक शासन करता है, ठीक है। यह दिल्ली सल्तनत में एक नया पद स्वीकृत करता है जिसका नाम होता है नायब मुमलकत, जिसे कहते हैं वजीर के समान माना गया एक पद होता है। इस पद पर नियुक्त होने वाला व्यक्ति कौन होता है? एतकिन होता है, जिसे बंदा जो प्रॉपर बंदायू का इक्तादार था, ठीक है। और बहराम शाह के समय क्या होता है, भारत में प्रथम मंगोल आक्रमण होता है जो तेर नामक शासक करता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे होंगे। कुछ टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से मेरे वीडियो नहीं आ पाए थे, तो आने वाले जो वीडियोस होंगे मैं आपको रेगुलर अवेलेबल आपको करवा दूंगा, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। और आप सभी से विनती है कि वीडियो को पसंद आए तो अधिक से अधिक लोगों को शेयर कीजिए, subscribe कीजिए। धन्यवाद।